हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ Tiranga Cookies Cake की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसे आप 15 अगस्त 26 जनवरी में बना सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनते हैं। चलिए देख लेते हैं इसका बनाने का तरीका। इसके लिए यहाँ पर मैंने दो अंडे लिए हैं। एक चम्मच जितना इसमें हमने वेनिला एसेंस डाल देना है और अंडे को हम अच्छे से फेंट लेंगे। एक मिनट तक हमें अच्छे से फेंट लेना है। इसके अंदर झाग सा जैसा आ जाएगा। और ये देखिए, अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पौना कप शक्कर, पाउडर शुगर है, और आधा कप यहाँ पर मैं इसमें ऑयल डाल रही हूँ। रिफाइंड ऑयल डालना है, कोई खुशबूदार तेल नहीं डालना है, जैसे कि सरसों का तेल। और इसे भी हम अच्छे से फेंट लेंगे, यकजान कर लेंगे। और ये देखिए, इसे मैंने अच्छे से फेंट लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मैदा। तो यहाँ पर मैंने पहले एक कप मैदा डाल दिया है और एक चम्मच ही हम इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें हमें भी और मैदा लगेगा, लेकिन हम इसमें ग्रेजुअली डालेंगे, एक साथ सब नहीं डालेंगे। और ये मैंने देखिए मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें एक कप मैदा और डाल रही हूँ और इसे अब हमें स्पून की मदद से या तो फिर हाथ की मदद से ही इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अभी भी ये गीला है, इसके अंदर मैं थोड़ा सा मैदा और डालूँगी। तो हमें यहाँ तक इसमें मैदा ऐड करना है कि अच्छा सा डो फॉर्म में आ जाए। तो मैं आधा कप इसमें और मैदा डाल रही हूँ और ज़रूरत पड़ी तो हम इसमें और मैदा भी ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेना है, सॉफ्ट सा डो बनाना है इसका। और ये देखिए, इस तरह का सॉफ्ट सा डो बन गया हमारा। अब इसे मैंने बोर्ड पर ले लिया है और इस तरह से हम रोल करेंगे और फिर इसके हम तीन इक्वल हिस्से करेंगे। तीन इक्वल हिस्से में इसे डिवाइड कर लेना है, क्योंकि हम तिरंगा बना रहे हैं तो इसके लिए हमें तीन पीस चाहिए। और इस तरह से देखिए, अब दो पीस को हम हटा देंगे और एक पीस को ले लेंगे बॉल में और दूसरे पीस को एक दूसरे बॉल में ले लेना है। अब हम इसमें कलर ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर हरा कलर डाल रही हूँ, ग्रीन कलर, जेल कलर का इस्तेमाल किया है मैंने। और इसे मसलते हुए हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये डो ग्रीन कलर का हो जाना चाहिए। और ये देखिए, इस तरह से अच्छा सा ग्रीन कलर इसका हो गया है। अब हम इसे इस तरह से बोर्ड पर रखेंगे और इसका चौकोन सा शेप देंगे। इसे फैलाते हुए और सब तरफ से बराबर करते हुए हमने इसका अच्छा सा शेप देना है, एक रेक्टेंगल जैसा।
और इसे ऊपर से चिकना कर लेंगे। अभी एक हमारा ग्रीन वाला तैयार हो गया है। इसी तरीके से हमने ऑरेंज और वाइट को भी तैयार कर लेना है। तो अब मैंने वाइट वाला भी ले लिया है और सेम इसी तरीके से हमने इसे भी तैयार कर लेना है। रेक्टेंगल जैसा बनाएंगे और ऊपर से इसे अच्छे से प्लेन कर लेना है और इसे हम साइड में कर देंगे। और अब ऑरेंज वाला भी बना लेते हैं। तो ऑरेंज वाले में मैंने थोड़ा सा ऑरेंज कलर डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ज़रूरत पड़ेगी तो हम इसमें थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे और इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है यहाँ तक कि ये ऑरेंज कलर में आ जाए। और ये देखिए इसका अच्छा सा कलर इसमें आ गया है। अब इसे भी हमने इस तरह से रख कर शेप दे देना है। और ये देखिए इसका भी मैंने सेम उसी तरीके का और उसी साइज़ का हमें शेप देना है। इसे हम एक पर एक रखने वाले हैं तो सबकी साइज़ एक जैसी होनी चाहिए। अब ऑरेंज वाले पर मैंने यहाँ पर पानी लगा दिया है और उस पर हम सफ़ेद वाला रख देंगे। सफ़ेद कलर बीच में रहता है तो इसे रख देंगे हम इस तरह से और बराबर करेंगे, एक दूसरे पर एक बराबर से रख देंगे। अब इसके वाइट वाले हिस्से पर भी हमने पानी लगाना है कि ये अच्छे से चिपक जाए। अब इस पर ग्रीन वाला रख देंगे हम और इसे इस तरह से सेट करेंगे अच्छे से। इसे अच्छे से लेवल कर लेंगे और इस तरह से। तो इसे देखिए मैंने अच्छे से लेवल कर लिया है और हमारा भी ये अब इसे हमें सेकना है तो हम क्या करेंगे, पहले मैंने यहाँ पर एक बटर पेपर लिया है और बटर पेपर में हमने इसे रख देना है। इस तरह से रख देंगे और फिर इसे हमने रैप कर देना है सब तरफ से। सब तरफ से अच्छे से टाइट टाइट से रैप कर लेंगे। अगर आप चाहे तो इसे इसी तरह से फ्रिज में रख दें और जब ये सेट हो जाए तो हाफ इंच के गैप से इसके पीसेस करना है और जिस तरह से हम कुकीज़ को बेक करते हैं उसी तरीके से हमें इसे ओवन में बेक कर लेना है। आधे घंटे के लिए इसे बेक करेंगे तो ये अच्छे से हो जाएगा। मैं इसे इस तरह से बना रही हूँ। पहले मैं इसे केक टिन में डाल रही हूँ इस तरह से और इसे मैं तीस से पैंतीस मिनट के लिए बेक कर लूँगी। तो बहुत ही अच्छा क्रिस्पी सा बनेगा। तो मैं इसे तीस मिनट के लिए बेक कर लूँगी पहले। और ये देखिए ये तैयार हो गया है, बेक हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। इसे चॉपिंग बोर्ड पे निकाल लेना है और इसके पीसेस करेंगे। और ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है इसका। और अब हम इसे कट करेंगे। तो पहले इसकी साइड को कट करके अलग कर देंगे और फिर इसे हम आधे इंच के गैप से कट कर लेना है। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए तभी कट करना है इसे।
तो ये देखिए, इस तरह का केक हमारा बनकर तैयार होगा। तो ये अभी बीच में थोड़ा सा सॉफ्ट है तो मैं क्या करूँगी, इसे 10 मिनट के लिए ओवन में बेक कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने ट्रे में, बेकिंग ट्रे में इसे सेट कर लिया है और इसे मैंने बेक कर लिया है पूरे 10 मिनट के लिए। तो ये अच्छे क्रिस्पी हो गए हैं, ये देखिए इस तरह से। और अब और इसे अब मैं एक प्लेट में निकाल रही हूँ। तो इसे आप बनाकर 10 से 15 दिन के लिए एयर टाइट करके रख सकते हैं, बहुत ही क्रिस्पी रहते हैं ये। तो हमारी तिरंगा वाली कुकीज़ केक बनकर रेडी है। इस तरह से आप बनाएं और ट्राई करें। अगर आप चाहें तो इसकी जगह में कोई दूसरा कलर भी यूज़ कर सकती है। मैंने इसे ख़ास तौर पे रिपब्लिक डे के लिए बनाया है, इसलिए मैंने तिरंगा का इस्तेमाल किया है, तीन कलर का। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें, साथ ही मेरे चैनल को भी subscribe करें।